रोज़ रोज़ अगर एक ही तरह का खाना खा के बोर हो गए हो तो आज कुछ नया ट्राई करते हैं। तो आज मैं लेके आई हूँ ऐसी recipe जिससे आपको बनाने में भी बहुत ही मज़ा आएगा और खाने में भी। तो आज हम बनाने वाले हैं पनीर स्टेक और इसे बनाने में मुझे तो बहुत ही मज़ा आया था। ये जितना खाने में टेस्टी है, उतना हेल्दी भी है। तो चलिए फटाफट से recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ बहुत सारी सब्ज़ियाँ। सब्जियों में मेरे पास है फूल गोभी, आलू, प्याज, बीन्स, कैप्सिकम, टमाटर, बहुत सारी सब्ज़ियाँ यहाँ पे मैंने ले ली है। तो ये recipe बहुत ही हेल्दी बनने वाली है। इस recipe में आप अपने मनपसंद की सब्ज़ियाँ ले सकते हो। आपको जो भी सब्ज़ियाँ पसंद है आप इसके अंदर डाल सकते हो और सब्जियों की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैंने ले लिया है आलू। आलू को छील लिया है मैंने। यहाँ पे मैंने फूल गोभी को भी बड़ा बड़ा कट कर लिया है और ले लिए हैं बीन्स। बीन्स मैंने बहुत सारे लिए हैं क्योंकि मुझे बीन्स बहुत ही पसंद है और उन्हें भी मैंने इस तरह तिरछा तिरछा कट कर लिया है ताकि देखने में बहुत बढ़िया लगे। और अब आलू को भी कट कर लेंगे। तो आलू को हम बड़ा बड़ा कट करेंगे। और अब ले लेते हैं एक स्टेनर और ये जो सारी सब्जियाँ हमने कट की है उन्हें पहले हम अच्छे से धो लेते हैं। इन सब्जियों को हम धो के थोड़ा ड्राई होने के लिए रख देंगे और बाद में जो बची हुई सब्जियाँ हैं उन्हें हम कट कर लेंगे। तो चलिए सब्जियाँ हमने धो ली हैं और अब इन्हें हम रख देंगे साइड में ताकि इनका पानी जो है वो सब निकल जाए और सब्ज़ी अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब मैंने ले लिया है प्याज और उन्हें भी हमें कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए हैं और दो कैप्सिकम लिए हैं और उन्हें भी हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह कैप्सिकम और प्याज दोनों को हम बड़ा बड़ा कट कर लेंगे। इस recipe में ये सारी सब्जियाँ हम बड़ी बड़ी कट करेंगे क्योंकि ये इसी तरह अच्छी लगती हैं। अगर आपको थोड़ी छोटी पसंद है तो भी चलेगा, आप इस तरह भी उसे छोटी भी कट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने ले ली है हरी मिर्च और उसे भी मैंने कट कर लिया है और ले लिया है अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज़ का अदरक का टुकड़ा लिया है और उसे बारीक चॉप कर लिया है। और अब ले लेंगे लहसुन और लहसुन को भी छील लेंगे। चलिए अब एक पतीले में पानी ले लेते हैं और पानी को गर्म करने के लिए रख देते हैं क्योंकि हमें चावल पकाने हैं। तो चावल को मैंने पहले से ही भिगोने के लिए रख दिया था। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ कप चावल लिए हैं और उन्हें भिगने के लिए रख दिया था पहले से ही। और अब पानी भी मैंने चढ़ा दिया है, उसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। पानी में मैंने एक से दो चम्मच भर के तेल डाल दिया है। और अब जो लहसुन था उसे भी हमें कट कर लेना है। तो लहसुन को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है और टमाटर को भी हमें बड़ा बड़ा कट कर लेना है। तो इस तरह सारी सब्जियों को हम रेडी कर लेंगे। चलिए अब चावल भी अच्छे से भीग गए हैं तो इन्हें डाल देते हैं पानी में, क्योंकि पानी में भी अच्छा खासा उबाल आ गया है। तो अब चावल को हम पकने के लिए छोड़ देंगे। अब ले लेंगे एक पैन। पैन के अंदर हमें सब्जियों को सौटे करना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा पैन लेंगे क्योंकि हमारे पास सब्जियाँ बहुत सारी हैं तो पैन बड़ा वाला चाहिए। यहाँ पे मैंने पैन के अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर के ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप जो रेगुलर ऑयल खाते हो वो भी यहाँ पे ले सकते हो।
चलिए अब ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया है तो उसके अंदर मैंने डाल दिया है एक बड़ा टुकड़ा बटर का। बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे सब्जियाँ। तो यहाँ पे हमें जो सब्जियाँ पकने में ज़्यादा टाइम लगता है वो वाली सब्जियाँ इसके अंदर पहले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने बीन्स, आलू और फूल गोभी डाल दी है और ऊपर से डाल दिया है थोड़ा सा नमक ताकि सब्जियाँ जल्दी से पक जाएँ। और अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा के उसे एकदम लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। चलिए यहाँ पे चावल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे चावल को हमें एकदम नहीं पकाना है, थोड़ा सा कच्चा रखना है, मतलब कि 70 से 80 परसेंट हम चावल को पकाएँगे और 20 परसेंट हम कच्चा रखेंगे। तो यहाँ पे चावल भी हमारे रेडी हैं, तो उन्हें निकाल लेते हैं एक स्टेनर में और चावल को ठंडा करने के लिए रख देते हैं। और यहाँ पे मैं सब्जियों वाला पैन दूसरी फ्लेम पे ट्रांसफ़र कर रही हूँ, क्योंकि इस फ्लेम पे मुझे बनाना है पनीर स्टेक। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक नॉन स्टिक पैन और मैं ले लूँगी हंड्रेड ग्राम पनीर। पनीर को हमें बीच में से कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह हमें उसे कट कर लेना है, उसके एकदम इक्वल दो पीसेस होने चाहिए। तो बीच में से उसे इस तरह कट कर लेंगे। तो ये देखिए पनीर को मैंने दो टुकड़ों में डिवाइड कर लिया है। और अब उसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा ऑरेगानो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। इसे हमें मैरिनेट करना है। ये जो ड्राई मसाले हैं उससे हम उसे मैरिनेट कर लेंगे। इससे उसके अंदर टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और लास्ट में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा ब्लैक पेपर यानी कि काला नमक। चलिए अब पनीर को और टेस्टी बनाते हैं। तो पनीर को टेस्टी बनाने के लिए उसके ऊपर मैंने रख दी है चीज़ स्लाइस। तो इस तरह चीज़ स्लाइस के दो टुकड़े करके दोनों पनीर के ऊपर रख देना है। अगर आपके पास चीज़ स्लाइस नहीं है तो यहाँ पे आप चीज़ को ग्रेट करके भी ले सकते हो। और अब दोनों पनीर के पीसेस को हमें वापस जिस तरह था उसी तरह रख देना है, मतलब कि उसे जोड़ देना है। और अब थोड़ा सा नमक, ऑरेगानो और चिली फ्लेक्स फिर से छिड़क देंगे। और अब पैन के अंदर डाल देंगे एक छोटा टुकड़ा बटर का और ये जो हमने पनीर रेडी किया है उसके अंदर रख देंगे। और एकदम लो फ्लेम पे हमें पनीर को दोनों साइड से पका लेना है, मतलब कि उसे गोल्डन ब्राउन कर लेना है। चलिए अब सब्जियों को भी चेक कर लेते हैं। तो गैस की फ्लेम को मैंने थोड़ा सा हाई कर लिया है और अब इस तरह सब्जियों को हम तोड़ के देखेंगे। तो ये देखिए आलू को मैं देख रही हूँ तो इजीली टूट रहे हैं, मतलब हमारी सब्जियाँ अच्छे से पक गई है। और अब इसके अंदर डाल देंगे कैप्सिकम और प्याज, थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे हाई फ्लेम पे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। कैप्सिकम और प्याज को हमें थोड़ा सा क्रंची रखना है तो इसे हम ढककर नहीं पकाएँगे, इसे हम खुला रख के ही पकाएँगे। चलिए अब पनीर को भी हम पलट लेते हैं। तो ये देखिए एक तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक गया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अब उसी पैन में मैंने ले लिया है दो चम्मच ऑलिव ऑयल और एक छोटा टुकड़ा बटर का। और अब इसके अंदर डाल देंगे अदरक और लहसुन। इसे हमें एक से दो मिनट सौटे कर लेना है। इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए सौटे कर लेना है। एक से दो मिनट में ये बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे। चलिए अब अदरक और लहसुन भी अच्छे से पक गए हैं तो इसके अंदर डाल देते हैं टमाटर। तो सारे टमाटर हम डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा नमक ताकि टमाटर फटाफट से सॉफ्ट हो जाएँ।
चलिए अब इसे ढक देते हैं और दो मिनट के लिए रख देते हैं। दो मिनट में हमारे टमाटर अच्छे से पक जाएँगे। यहाँ पे हमारी वेजिटेबल्स भी एकदम रेडी है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं। टमाटर को देख लेते हैं, टमाटर भी बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो ये देखिए, इस तरह हमें इसे मैश कर लेना है। और अब इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के चिली फ्लेक्स, डेढ़ चम्मच विनेगर और एक चम्मच इतना सोया सॉस डालेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे चार से पाँच चम्मच भर के टमाटो केचप। यहाँ पे टमाटो केचप थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि इससे इसके अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा, खट्टा मीठा। तो अब इसके अंदर डाल देते हैं दो चम्मच भर की चीनी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं लेके आ रही हूँ कॉर्नफ्लोर, क्योंकि कॉर्नफ्लोर से ये जो हमारा सॉस बनने वाला है वो थोड़ा सा गाढ़ा होगा। तो यहाँ पे हमें दो चम्मच भर के चाहिए कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर को हमें ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच ही डालेंगे। अगर ज़्यादा डालेंगे तो जो हमारा सॉस है वो ज़्यादा ही गाढ़ा हो जाएगा। अब इसके अंदर डाल देंगे आधी कटोरी पानी। तो ये कटोरी के अंदर ही मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और आधी कटोरी भर के पानी इसके अंदर ले लिया है। अब इसे अच्छे से घोल लेना है और अब जो हमने मिक्सचर बनाया था टमाटो वाला, उसके अंदर ये कॉर्नफ्लोर वाला मिक्सचर डाल देंगे। इसके अंदर मैंने और आधी कटोरी पानी ऐड किया है और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं डालूंगी आधा ग्लास भर के पानी। आपको जितना गाढ़ा सॉस चाहिए आप बना सकते हो। तो ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे तो बेटर रहेगा, थोड़ा सा मीडियम गाढ़ा रहेगा तो बढ़िया रहेगा। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन डेढ़ ग्लास जितना पानी ऐड किया है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो ये देखिए हमारा सॉस एकदम रेडी है। इसे पाँच से छः मिनट हमें उबालना है एकदम लो फ्लेम पे। एक बार इसे हम टेस्ट करके देख लेंगे कि कैसा बना है, कम ज़्यादा कुछ लगे हमें तो इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो एक प्लेट के अंदर मैंने पहले रख दिया है राइस, उसके ऊपर डाल दिए हैं वेजिटेबल्स और अब ये जो स्टेक हमने बनाया था उसमें से एक पीस मैं निकाल लूँगी, इस तरह कट कर लेंगे। तो ये देखिए बीच में चीज़ है और ये पनीर कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और अब इसके ऊपर डाल देंगे सॉस। तो अभी से मेरे मुंह में पानी आने लगा है, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी था। तो इसे इस तरह हमें सर्व कर लेना है। सॉस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसके ऊपर डाल सकते हो। लास्ट में इसके ऊपर रख देंगे एक धनिया पत्ती। तो ये देखिए हमारी एकदम डिफरेंट और टेस्टी और हेल्दी डिश रेडी है। आप इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, यकीन मानिए ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। ओके, तो आपको आज की ये recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर recipe पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।